आज मैं बनाने जा रहे हूं लेडी सॉक्स जिसके लिए देखे मैंने ये दो कलर लिये हैं और टेन नमबर सलाई लिये और देखे इसमें मैंने 22 फंदे डाले हैं 22 फंदे डालने के बाद इसमें सीधे साइड मैंने 22 रो उल्टी उल्टी बनाई है देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, त्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, बीस, इक्किस, बाइस ये 22 रो मैंने डाली है इधर से और उल्टे साइड 21 रो है तो ये 43 रो हो गई दोनों साइड की और अब देखिए यहां से मैं उल्टे साइड से दूसरा कलर अटेच करूंगी और इसको मैं थमबाला बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको बिना थमगा भी बना सकते हैं, मैं दोनों चीज इसी में बता दूंगी आगे यह देखिए, इस रोखो मैंने पूरा उल्टा उल्टा बुल दिया है, इस साइड यह सीधा है, जिस साइड मैंने यह फंदे डालेते हैं तो और शाइड मैंने था आगा लगाया, इस साइड ही है, हमारा सीधे साइड आ जाएगा सु yखे को यह देखिए यहां से आप मैं बिजाइने स्टार्ट कर रही हूं तो देखिए यहां से उल्टे साइड से मैं गिरीन कलर लगाऊंगी एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चादे यह देखिए मैं यहां पर 14 फंदे गिरीन बुल लिए हैं और 8 फंदे रेट को छोड़ दूँगी मैं यहीं से टर्न कर दूँगे यह देखिए यह देखिए यह सीड़े साइड है अब यहां से पलट लेंगे और रॉंग साइड से फिर मैं यह रेड कलर लगा लूँगे पूरे फंदे जितने हमारे पास हैं उतने हम सारे बुल लेंगे यह देखिए गरीन से मैंने यहां तक बुने थे अब मैं इस रो में यह फंदे भी बुन रही हूं किदर से भी इसको उल्टा उल्टा बनाते कंप्रीट कर देंगे इसे दो आप देखिए इसी तरह से मैं यहाँ पर दस लाइन डालूँगी इसकी रेड की उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी यह देखिए इसमें मैंने यह दस रो डाल ली है रेड की एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस रो डाल ली है अगर इसमें आप थम नहीं बनाना चाह रहे हैं तो आप दस रो इसी तरह से और डाल रहे हैं और मैं इसमें थम बना रही हूँ तो देखिए यहाँ से मै इस तरह से 10 भंदे उतार दूँए दो काई करते हुए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, तस यह देखिए इस तरह से 10 भंदे उतार दिये है आप देखिए यहां से इस तरह से में 10 भंदे इस साइड देखिए उतार दिये और यहीं से में इस तरह से 10 भंदे बढ़ा लूँगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आठ, नौ, दस और इस धागे को मैं यहां से कट करके और देखिए यहां पर जोड लूँगे क्योंकि यह थम के लिए इस तरह से बनेगा तो मैं यहां से इस धागे को आप जोड लूँगे इसको थोड़ा खन्यों को आराम से बुनना है इस तरह से नहीं तो यह लूज हो सकते हैं देरे देरे इनको बुनके कम्प्रीट करना है अब मैं यह सारे भंडे जो इस तरह से नहीं बुनके यहां तक और यहां से इस पलट करना है आप देखिए यहां से फिर में ग्रीन रगल का धागा लगाओंगी भूआ देखिए यहां से बुन रही हूं। इतने खंदे मैंने यहां से बुनते आ रही हूं और मैं यहां से पलट लूँगी 14 खंदे मुने बुने हैं यहां पर भी मुने बुनते बुनते हैं यहां से फिर रेड लगा लूँगी और रेड में में सारे फंदे इसी रेड से बुन लूँगी यह देखिए इस रोमे में सारे बंदे बुन रही हूं आप देखिए मैं इसी तरह से इसमें भी यहां पर दस रो इसकी रेड की डाल लूँगी उसके बाद में दिखाऊंगी यह देखिए इसमें भी मैंने यह रेड की दस रो डाल ली हैं देखिए एक दो तीन चार पांच आप 6,7,8,9,10 अब देखिए यह रेड वाला धागा मैंने यही पर कट कर दिया है और देखिए अब मैं इस तरह से 22 रो प्लैन की बनाऊँगी तो देखिए यहां से मैंने यह रेड धागा कट किया और यहां से गिरीन धागा लगा लिया सारे फंदे गिरीन से बुन लूँगी यह देखिए मेरा सारे फंदे बुन लिए हैं गिरीन से रेट भागा यहीं छोड़ दिया है आफ देखिए मेरा से बदाबर बनाऊंगे यहां से 22 रो ARE और इधर से 21 रो हैं कि इसके बाद मैं आपको जब सिलूँगी जब दिखाओंगी इर देखिए इहां से इधर से गिनेंगे तो 21 और इधर से 22 अब देखिए यहां से मैं दो का एक करते हुए उतार दोड़ी इस तरह से इसी तरह से पूरी रोग उतार देने यह देखिए मैंने इसको उतार के और कंप्लीट कर लिया है इसको इस तरह से अब देखिए सिलने से पहले अगर आपको इससे बड़ी चाहिए तो आप इसमें यहां पर इस तरह की दो रोग बढ़ा दें तो आपकी इससे एक नंबर बड़ी हो जाएगी और छोटी चाहिए तो यह दो रोग आप यहां पर कम करते हैं यहां से यह हो जाएगी यहां पर आप के लिए रखें जितना है यहां से आप छोटी और बड़ी दोनों कर सकते हैं और देखिए यह 5 और 6 नंबर को दोनों को आ जाएगी आसानी से क्योंकि बूल होती है थोड़ी सी तो यह इस तरह से हो जाएगी और आपको जिस तरह से बनानी है आप छोटी बड़ी दोनों बना सकते हैं इसी तरह से आप यह काफी एजी है काफी जल्दी भी बन जाती है यह देखिए इस तरह से एक साइड का यह सिल्ली आया है मैंने अब देखिए दूसरे बाले को इस तरह से यह से पकल लेंगे और इसको भी यहां से यह से मिलाते हुए इतना इधर को सिल्ल देंगे इसी दागे से मैं सिल्ल रही हूं इस साइड को इस दागे को कुछ कर दूंगी इस तरह से मैंने यह थाम और उंगली दोनों मतलब सिल्ल दिये हैं और देखिए अब मैं इस तरह से इसको यहां से आप यहां से पूरा मिलाते हुए एडी तक सिल्ल दोंगी यह देखिए इस तरह से आजाएगा तो अभी देखिए यहीं से इस तरह से यह देखिए जिस कलर की रो है उसी से इसको सिल्ल देंगे मिलाते हुए इस तरह से ग्रीन की है तो ग्रीन से मिला देंगे रेट को रेट से एड़ी किस तरेसी बराबराग्या यह देखिए यहां पर मैंने यह एड़ी तक सिल लिया है आप देखिए यह बेक साइड जो पीछी साइड रहाएगा एड़ी के बोची जी इसको भी मैं इसी तरह से मिलाते हुए सिल्गूंदी यहां पर पक्का कर देंगे ताकि यह खुले नहीं और इस दहागे को अंदर के साइड नोट लाता देएगे जो भी ढगे अंदर के साइड निकाल के और कंप्लीट कर दो देंगे यहां पर मैंने इस इसको पर सिल्गे कम्प्लीट कर दिया अब है कि अब देखिए मैंने रेड यह द्धागा लिया है तो देखिए यहां से में इसकी गुलाई देने के लिए नहीं तो ये इस तरह से इसको छील दूंगी जितना रेड है उसी को में इस तरह से इसा में इस तरह इस तरह से इस तरह से अधे इस तरह से इस तरह से इसको छिल देंगे तो यह यह पर फ्लावर का सेप आंगा और इस इसे निकाल देंगे और खिच देंगे और इस पे हैं आप बाटन चाहे तो पीस वाली बतन लगा सकते हैं या पर फ्लॉवर चाहे तो फ्लॉव sedक क्लियर स्वर लगा सकते हैं और देखिए यह विल्कुल समय मागं में आ काफ़ी जिल्दी बनके कम्प्लीट हो गई है यह देखिए अब मैं यहां पर फ्लावर बनाऊँगी तो इसके लिए देखिए इस तरह से अब देखिए इस तरह से थोड़ा सा इसमें राउंड लगाऊंगे तीन चार पांट छे साथ पाट नौ दस ग्यारव बारे इसमें देखिए अठारे राउंड लगा लिए मैंने और इस तरह से खीच देगे इस तरह से इसको बापस निकाल लेंगे इस तरह से रिंग टाइप के बनके तयार होगे अब देखिए थोड़ा सा यहां से निकाल लेंगे इसको और देखिए अठारा राउंड लगाएंगे अठारा राउंड लगाने के बाद इसको इस तरह से खीच देए इस तरह से आगे तो इसको बापस निकाल लेंगे इस तरह से इसको बापस निकाल लेंगे आप देखिए यहां से मैं एक मोती लगाऊंगी इस तरह से हमारा फ्लावर बनकी कम्प्लीट हो गया है आप देखिए यहां से मैं एक मोती लगाऊंगी इस लूँड़ इस प्हूब अपर कर दो नियुड़ घूट फर अबादा से बादे इस बादे बादे जूब इस प्यादा से जो शूब आज़ तरह से उलके बादे आखिए